हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो हम बात करने वाले हैं IGNOU के Assignment Submission की लास्ट डेट के बारे में। जो अभी लास्ट डेट है 31 अक्टूबर 2023, क्या वो आगे बढ़ाई जाएगी या फिर नहीं, आज की इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे इसी बात को लेकर कि भाई जो आपकी IGNOU के दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए Assignment की लास्ट डेट है 31 अक्टूबर 2023, क्या उसे आगे भी 15 मई तक या फिर 30 मई 2023 तक बढ़ाया जा सकता है या फिर नहीं, आज की इस वीडियो में डिटेल बात करेंगे। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि अगर ऐसा नहीं होता है तो आपको किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है, क्या आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा या नहीं, क्या आपको एग्जाम बैठने दिया जाएगा या फिर नहीं। आज की इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आई स्टूडेंट बात करते हैं एक एक करके सभी पॉइंट्स पर। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आज 24 अक्टूबर 2023 हो चुका है और IGNOU ने Assignment Submission की जो लास्ट डेट है आपकी 31 अक्टूबर, इसे लेकर कोई भी जानकारी और साझा नहीं की है कि लास्ट डेट further extend होगी या फिर नहीं। और जाहिर सी बात यह भी है कि भाई अभी से जो इन्फॉर्मेशन है वो जारी नहीं होती कभी भी, अगर लास्ट डेट बढ़ती भी है तो अभी वो जानकारी साझा नहीं होती है। आप लोगों को प्रीवियस केसेस से भी इन्वॉल्व कराऊंगा जिससे आपको क्लियर हो जाए कि लास्ट डेट बढ़ेगी या फिर नहीं। पहले तो आप लोगों के जो सवाल आ रहे हैं लास्ट डेट को लेकर कि सर हमारी Assignment बने ही नहीं है तो क्या होगा, लास्ट डेट Extend होगी भी या नहीं, उस पर ही हम बात करें। अभी जो असाइनमेंट्स हैं, जितने भी असाइनमेंट्स हैं उसमें अगर एंड लास्ट डेट की बात करें तो भाई 31 अक्टूबर 2023 असाइनमेंट्स पर मेंशन है। That means और भी कहीं पे ऐसी रिटर्न लास्ट डेट नहीं है जो 31 अक्टूबर से भी ज़्यादा लिखी हो, जैसे 15 नवंबर या 30 नवंबर। आपकी जो अंतिम लास्ट डेट जो असाइनमेंट्स पे या आपके नोटिफिकेशंस पे गिवन है वो आपकी 31 अक्टूबर ही है। अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि क्या आपकी लास्ट डेट further बढ़ने वाली है या फिर नहीं। पहले गाइडलाइंस की बात करते हैं जो सबमिशन गाइडलाइंस IGNOU की ओर से आपके Assignment Submission को लेकर जारी की गई है। अभी RC Kolkata की साइट पे बात करें तो भाई यहाँ पे दिसंबर 2022 तेईस की ये गाइडलाइंस जारी की गई हैं, ठीक है, मतलब प्रीवियसली गाइडलाइंस को ये यहाँ पे यूज़ किए हुए हैं। नोटिस बोर्ड की बात करते हैं कि यहाँ पे कुछ है या फिर नहीं, तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो अगेन यहाँ पर भी आपको गाइडलाइंस के नाम पे कुछ भी नहीं मिलेगा। ऑल राइट, हम इनकी मेन वेबसाइट पे वापस आते हैं और यहाँ पे जो न्यूज़ एंड इवेंट सेक्शन है इसी पे हम नज़र डालते हैं क्या यहाँ पे कोई गाइडलाइंस जारी की गई है या फिर नहीं। तो आप यहाँ पे देखेंगे नोटिफिकेशन है आपकी सबमिशंस के रिगार्डिंग और यहाँ पे study centres Ashutosh college Assignment Submission की डेज के बारे में बात की गई है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट डेट्स किस प्रकार से दी गई हैं कि आपके तीस दस दो हज़ार तेईस तक आप सबमिट कर सकते हैं, एक बजे से लेकर चार बजे तक, यानी तीन घंटे का टाइम दिया जा रहा है। और यहाँ पे तीस अक्टूबर ही आपकी लास्ट डेट, इकतीस भी आप भूल जाइए। ओके, अब यहाँ पे एक और मैं गाइडलाइंस आपको दिखा देता हूँ जिससे और क्लियर आउट हो कि आपके असाइनमेंट्स किस प्रकार से रहने वाले हैं। इससे पहले हम RC Shimla की गाइडलाइंस की बात कर चुके हैं जिसमें काफ़ी फेरबदल हमें देखने को मिले थे और RC Shimla ने तो अपनी गाइडलाइंस में गजब ही किया था। उन्होंने पहले दो हज़ार बाईस एंड तेईस की बात कही, उसके बाद में सीधे दो हज़ार तेईस एंड चौबीस की बात कर दी कि भाई आपके जो असाइनमेंट्स हैं वो दो हज़ार तेईस एंड चौबीस के सबमिट आपको करने होंगे। खैर मेन इश्यूज़ ये वेबसाइट्स पर भी आ रहा है कि आपकी वेबसाइट ही ओपन नहीं हो रहे हैं। खैर उस पर नहीं जाएंगे, अभी हम मेन टॉपिक पे आते हैं कि लास्ट डेट further extend होगी या फिर नहीं। तो देखिए इससे पहले लास्ट डेट हम दिसंबर की बात करें, आपको एक आइडिया देता हूँ कि जून में जो लास्ट टर्म एग्जाम हुए थे उसके लिए Assignment last date कब तक बढ़ाई गई थी। तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं जो मैंने 12 मई 2023 को जारी की थी, जिसमें बताया था कि भाई कि लास्ट डेट 15 मई के बाद में Extend होगी या फिर नहीं। एग्जाम आपके एक जून से स्टार्ट थे, 15 मई तक आपकी लास्ट डेट पड़ी थी, उसके बाद में IGNOU ने कोई भी नोटिफिकेशन या लास्ट डेट को बढ़ाया नहीं था। That means यहाँ भी ये संभावना पूरी तरह से देखी जा सकती है कि भाई आपकी जो लास्ट डेट है IGNOU में Assignment सबमिशन की उसे 15 नवंबर 2023 तक बढ़ाया जा सकता है। अभी मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ वो भी समझिए, इसके दो तीन पॉइंट है। पहला तो ये है कि जून में भी आपकी लास्ट डेट एग्जाम से 15 दिन पहले तक बढ़ाई गई थी, मतलब एग्जाम आपके एक तारीख से स्टार्ट है तो 15 मई तक आपकी लास्ट डेट बढ़ाई गई थी। अभी बात करें दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम की, तो भाई वो आपके एक दिसंबर से स्टार्ट है, that means 15 नवंबर 2023 तक पढ़ाई जा सकती है। इसका दूसरा कारण ये भी है कि आपकी जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उसकी लास्ट डेट की बात करूं विद लेट फीस, तो आप 5 नवंबर 2023 तक सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा 6 नवंबर 2023 से लेकर आपकी जब तक एग्ज़ाम चलेंगे उस दौरान भी आप Exam form फिल करना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी रीजनल सेंटर पर जाके Exam form को फिल कर सकते हैं ऑफलाइन वे में, जिसमें आपको ग्यारह सौ रुपये लेट फीस देनी होगी और एग्ज़ाम फीस जो चार्जेबल है वो आपको पे करनी होगी। और Exam form के साथ ही साथ आपका एक और सवाल ये भी रहता है कि let's suppose हम एक कंडीशन और लेते हैं कि भाई आपकी लास्ट डेट इकतीस अक्टूबर के बाद में बढ़ती ही नहीं है। वैसे तो चांसेस है पंद्रह नवंबर तक बढ़ाई जाएगी, लेकिन हम यहाँ पे मान के चलते हैं कि लास्ट डेट इकतीस अक्टूबर उसके बाद में फर्दर Extend नहीं की जाती, तब क्या होगा, क्या आप एग्जाम दे पाएंगे या नहीं। Exam form की बात करता हूँ जिससे आपको क्लियर आउट हो कि एक्चुअल में गाइडलाइंस क्या है। गाइडलाइंस की बात करें तो यहाँ पे प्री रिक्वायर्ड कुछ कंडीशंस हैं जो आपके एग्जाम फॉर्म सबमिशन के रिगार्डिंग होनी चाहिए। तो आप यहाँ पे देखिए, required number of assignment in the course must have been submitted by the due date wherever applicable as per provision of your program. अगर आप एग्जाम फॉर्म फिल करें तो लास्ट डेट से पहले आपको Assignment सबमिट करने कंपलसरी है एज पर दिस नोटिफिकेशन। इसके अलावा हॉल टिकट आती है, उसमें भी आपकी सिंपली गाइडलाइंस होती हैं। डेट शीट में भी आपके ये लिखा होता है कि भाई आपको जो अपनी असाइनमेंट्स हैं उसे लास्ट डेट से पहले सबमिट कर देना है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो IGNOU की ओर से क्लियरली कहा जाता है कि आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर नहीं किया जाएगा। हाँ, लेकिन इसमें एक लूपहोल ये है कि आपके असाइनमेंट्स और एग्जामिनेशन दोनों ही इंडिविजुअल कंपोनेंट्स पे आते हैं। तो अगर आप एग्जाम फॉर्म फिल कर देते हैं, Assignment किसी कारणवश नहीं सबमिट कर पाते हैं, तो आने वाले नेक्स्ट टर्म एग्जाम में आप सबमिट कर पाएंगे। बट एक और चीज़ वहाँ पे याद रखनी है कि वो Assignment वैलिड होना चाहिए उस नेक्स्ट टर्म एग्जाम तक। जैसे ये Assignment 31 अक्टूबर 2023 तक वैलिड है, यानी कि दिसंबर टर्म एग्जाम के लिए ये वैलिड है। अगर आप दिसंबर में अपेयर होने वाले हैं, दिसंबर के लिए सबमिट करें तो ये Assignment वैलिड है। तो आपको ये चेक करना है कि भाई जो Assignment है आप बना रहे हैं क्या वो वैलिड है उस टर्म एग्जाम के लिए या फिर नहीं। ऑल राइट, यही आपको करना है। अगर आप अभी सबमिट नहीं कर पाते हैं तो आने वाले नेक्स्ट टर्म एग्जाम जो कि जून 2024 के होंगे उसमें सबमिट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट ये थी इंपॉर्टेंट अपडेट आपके असाइनमेंट्स जो कि दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए रहने वाले हैं। होप कि आपको क्लियर आउट हुआ होगा। बाकी नोटिफिकेशन आएगा तो आपको चैनल के माध्यम से डिफरेंट सोशल मीडिया के जरिए इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, तो मेक श्योर आप हमें वहां पर भी फॉलो कर लें। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जरूर से चेकआउट करें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और अपडेट एक और नई वीडियो में। तब तक जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।